यो गाइस, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के अंदर। तो गाइस पिछले tutorial में मैंने आपको कराया था गाइस पब्लिक, प्रोटेक्टेड और प्राइवेट वेरिएबल्स के बारे में मैंने आपको थोड़ा सा बताया था कि आप कैसे इनको बना सकते हो और कैसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आज मैं आपको बताऊंगा गाइस डंडर मेथड्स क्या होते हैं, D U N D E R, dunder methods, ठीक है। तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि ये क्या होते हैं और कैसे आप इनको यूज़ कर सकते हो और किस किस टाइप के ये मेथड्स होते हैं, और ऑपरेटर Overloading के बारे में भी बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं एक बार फटाफट से नया tutorial बना देता हूँ यहाँ पर, किस नाम से, operator and dunder, operator and dunder dot P Y, ठीक है। और ये जो अपना tutorial है ये है अपना 46, कौन सा 46, ठीक है। तो गाइस मैंने ये बना लिया अपना, और यहाँ पर मैं आज आपको बताने वाला हूँ डंडर और ऑपरेटर्स। तो डंडर मेथड्स गाइस क्या होते हैं, सबसे पहले अगर आपको पूरी लिस्ट चाहिए कि कौन कौन से टाइप के डंडर मेथड्स होते हैं तो आपको गाइस गूगल पर लिख लीजिए मेथड्स। यहाँ पर अगर आपने प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं की तो आप प्लेलिस्ट भी एक्सेस कर सकते हैं, python tutorials for beginners in the death code आप लिख सकते हैं डायरेक्ट Youtube पर, और वहाँ पर आप अपना जो चैनल है वो आ जाएगा, वहाँ पर आप प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं। पूरी की पूरी Python course जो है पूरा Python का अवेलेबल है हमारे पास। और यहाँ पर अगर आपको डंडर मेथड्स के बारे में जानना है तो आप गाइस ये सर्च कर सकते हैं मैपिंग ऑपरेटर to फंक्शंस, या फिर आप स्पेशल लिख सकते हैं डंडर मेथड्स, ठीक है। तो भी आपके पास ये लिस्ट आ जाएगी। ये पेज है पूरा, इसके बारे में बताया गया है कि कैसे आप यूज कर सकते हैं। तो गाइस ये हैं कुछ मेथड्स जब मैं आपको यूज करके ही बताऊंगा कि आपको कैसे यूज करने हैं। तो कुछ मैं आपको यूज करके बताऊंगा, बाकी आप यहाँ से ट्राई कर सकते हैं, कोई भी यूज करके देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं ऐड ये यूज़ करके दिखाऊंगा आपको, ठीक है। तो चलते हैं फटाफट अपने वी एस Code पर और यहाँ पर करते हैं। और बाकी ये गाइस डंडर मेथड का यूज़ करने का मतलब है कि ऐसा नहीं है कि सारी डंडर मेथड्स ऑपरेटर Overloading ही होती है, नहीं, ठीक है। जैसे डंडर मेथड हम किसको कहते हैं, जो भी अंडरस्कोर अंडरस्कोर से स्टार्ट हो और बीच में कुछ नाम हो, कुछ भी नाम हो, और अंडरस्कोर अंडरस्कोर से एंड हो, मतलब कि अंडरस्कोर अंडरस्कोर से स्टार्ट हो और अंडरस्कोर अंडरस्कोर से एंड हो, उनको क्या कहते हैं हम, डंडर मेथड्स कहते हैं, ठीक है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, अभी मैं इस क्लास को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। ये जो हमारी स्टूडेंट क्लास है ना, इसकी मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। इसकी नहीं कर रहा मैं, मैं यहाँ से इसकी इस क्लास की कर रहा हूँ। उसके अंदर कुछ प्राइवेट वेरिएबल और प्रोटेक्टेड वेरिएबल्स भी हैं जो कि हमें नहीं चाहिए अभी के लिए, ठीक है। अभी मैं इसकी कॉपी कर रहा हूँ यहाँ पर, तो मैंने इसकी कॉपी यहाँ पर कर ली है। अब मैं क्या करता हूँ, ये जो कोइन है, ठीक है, ये जो कोइन है, ठीक है, ये मैं जैसे कि दो स्टूडेंट है और मैं दोनों को स्टूडेंट को प्लस करूंगा। चलो मैं आपको करके दिखाता हूँ। मान लो मैंने एक पीयूष नाम का वेरिएबल बनाया है यहाँ पर, इसको मैं ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ स्टूडेंट क्लास का, और यहाँ पर मैं देता हूँ उसका नाम, मतलब कि P I Y U S H Piyush, और यहाँ पर मैं कोमा करता हूँ यहाँ पर पीयूष लगा के, और इसका रोल नंबर देता हूँ बारह, ठीक है, बारह मैंने इसका रोल नंबर दे दिया है। अब मैं मान लो एक और बनाता हूँ यहाँ पर, अगर मैं देखो प्रिंट करवाऊँ प्रिंट, और यहाँ पर मैं लिखूँ P P I Y U S Piyush dot coin, तो ये हमारे पास रिटर्न हो जाएगा, मतलब कि हमारे पास प्रिंट हो जाएगा पीयूष के कॉइन कितने हैं, पंद्रह हैं, ठीक है। अगर मैं मान लो अगर एक और बनाऊं, मान लो मैं बनाता हूं ईशांत के नाम से, ईशांत, और इक्वल to में मैं रखूँ S T U D E N T student, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ I S H A N T Ishant, ठीक है। और यहाँ पर मैं रोल नंबर इसका दूँ फोर्टी फाइव। तो गाइस यहाँ पर ये मैं ईशांत के कॉइन भी प्रिंट करा सकता हूँ जो कि पंद्रह ही आएंगे, ठीक है। और यहाँ पर आप देख रहे हो गाइस ये इनिट, ये भी एक डंडर मेथड ही है। इसको कॉल करने कैसे कॉल करते हैं, इसको ये ऑटोमेटिकली कॉल होता है जब भी आप ऑब्जेक्ट बनाते हो, ठीक है। ये जब भी आप ऑब्जेक्ट बनाते हो ये ऑटोमेटिकली कॉल होता है। अगर मान लो मैं लिख दूँ यहाँ पर पीयूष प्लस ईशांत, पीयूष प्लस ईशांत, अगर मैं यहाँ पर ये लिखूँ तो क्या होगा, जैसे मैं इसको रन करता हूँ ना तो गाइस ये python खराब, जो python है ना वो पागल हो गया है। मतलब ये सोच रहा है कि ये क्या कर रहे हो भाई तुम, कहना क्या चाहते हो तुम, पीयूष को और ईशांत को प्लस करूँ, मैं प्लस कैसे करूँ, मतलब क्या करूँ तो क्या करूँ मैं इस प्लस में, ठीक है। तो ये नहीं समझ पाता, ये कह देता है कि अनसपोर्टेड ऑपरेंड टाइप्स, ठीक है, मतलब कि जो प्लस का ऑपरेटर है ना ये सपोर्ट नहीं करता कि स्टूडेंट क्लास के किसी ऑब्जेक्ट को किसी स्टूडेंट क्लास के ऑब्जेक्ट से ही प्लस किया जाए, ऐसा सपोर्टेबल नहीं है, ऐसा जो है सपोर्टेबल नहीं है। तो वो सपोर्ट कैसे होगा, उसी के काम में आते हैं अपने, इसीलिए अपने काम आते हैं इस पोजीशन पर डंडर मेथड्स और ऑपरेटर Overloading, ठीक है। ऑपरेटर Overloading का मतलब है कि आप एक ऑपरेटर का और भी काम बना सकते हो जो वो पहले से ही काम करता है उसके अलावा, ठीक है। अगर मान लो मेरे को प्लस साइन का काम करवाना है कि मैं पीयूष और ईशांत को प्लस करूं तो मेरे पास पीयूष के कॉइन और ईशांत के कॉइन प्लस होकर आ जाने चाहिए, ठीक है। अगर मान लो मैं यहाँ पर ईशांत डॉट कॉइन्स लिखता हूँ, यहाँ पर ईशांत डॉट कॉइन लिखता हूँ और मैं इसको 67 कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है, 67। अब ईशांत के जो कॉइन है ना वे क्या है, वे 67 है और पीयूष के कितने, पीयूष के हैं 15, ठीक है। अगर और डंडर मेथड्स बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले डेफ कीवर्ड लिखना पड़ेगा। उसके बाद मैंने आपको बताया डंडर मेथड कौन से होते हैं, जो अंडरस्कोर अंडरस्कोर से स्टार्ट हो, ठीक है। उसके बाद आप लिखोगे ऐड, ये एक मेथड है तो जो, जो कि एक तो सेल्फ तो लेगा ही और उसके बाद लेगा एक अदर, ठीक है, सेल्फ और अदर। यहाँ पर आप कुछ भी नाम दे सकते हो, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। वैसे तो आप सेल्फ की जगह भी कुछ भी नाम दे सकते हो, लेकिन अगर आप सेल्फ दो तो ज़्यादा बेटर रहता है कि भैया आपको समझने में भी आसानी होती है और जिसको आप Code दे रहे हो उसको भी समझने में आसानी होती है कि क्या कहना चाह रहा है बंदा, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पर सेल्फ डॉट रिटर्न करूँगा, return self dot coin, self dot coin को प्लस में अदर डॉट, मैंने क्या किया, अदर मतलब कि इसका, इसका मतलब जब प्लस के बाद जो चीज़ है वो अदर के अंदर जाएगी, प्लस के बाद जो चीज़ है वो अदर के अंदर जाएगी और जो पहले है वो जाएगी सेल्फ के अंदर, मतलब कि पीयूष जाएगा सेल्फ के अंदर और अदर के अंदर जाएगा ईशांत, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, आप अगर रियलिटी देखो इनकी तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये Piyush dot coin plus Ishan dot coin ये रियलिटी में हो रहा है, ठीक है। तो अब जहां पर भी आप जितने भी ऑब्जेक्ट स्टूडेंट क्लास के बनाओगे, आप उनके बीच में प्लस का जैसे ही साइन यूज करोगे ना तो उनका आंसर क्या होगा, उन दोनों के कॉइन आपको प्लस होके मिल जाएंगे। ऐसे आप अपने खुद के मेथड्स बना सकते हो, मतलब कि आप एक ऑपरेटर को ओवरलोड कर सकते हो, ठीक है। ये ऐड मेथड मैंने कहाँ से उठाया, मैंने अभी आपको वेबसाइट दिखाई थी यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आप Mapping operator to the function search कर सकते हो कि देखो मैंने ये ऐड जो मेथड है ये उठाया, ठीक है। अब यहाँ पर ट्रू डिवीजन भी उठा सकते हो, ठीक है, और यहाँ पर फ्लोर डिवीजन भी उठा सकते हो, कोई भी, बस ध्यान रखना अंडरस्कोर अंडरस्कोर दोनों तरफ लगाने जरूरी हैं, ठीक है। अगर मैं इसको अब रन करता हूँ तो हमारे पास आंसर आएगा 82। 82 कैसे आया, 67 प्लस 15 इक्वल टू 82। अगर मैं इसको यहाँ पर वापस से कमेंट आउट कर दूँ, मतलब कि इसके कॉइन भी अब 15 हो चुके, तो हमारे पास 30 आंसर आएगा और जो हमारे पास आ चुका है, मतलब कि अब जो python है वो इस ऑपरेंड को सपोर्ट कर रहा है, अब ये अनसपोर्टेड वाला एरर हमारे पास नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये ऐसे आप यूज़ कर सकते हो ऑपरेटर Overloading को। और अगर गाइस मैं अभी डिवीजन वाला भी आपको लगा के दिखाता हूँ, यहाँ पर ट्रू डिव नाम है ना उसका, यहाँ पर अंडरस्कोर लगाएंगे और लिखेंगे यहाँ पर true D I V, true D I V और अंडरस्कोर अंडरस्कोर लगा के हम यहाँ पर लिख देंगे सेल्फ और यहाँ पे लिख देंगे अदर। तो सेम टू सेम हम वही करेंगे, बस मैं क्या करूँगा इसको यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ, इसकी कॉपी करते हैं यहाँ पर और यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और मैं इसकी इन दोनों के बीच में क्या करता हूँ, डिवीजन का साइन लगा देता हूँ। क्या लगाता हूँ, डिवीजन का साइन। अगर बाई चांस मैं अब इनको डिवाइड करता हूँ, अगर बाई चांस मैं इनको डिवाइड करता हूँ तो हमारे पास आ गया 1.0, मतलब कि 15 से 15 को डिवाइड करा तो हमारे पास 1 आ गया, ठीक है। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। और देखो ऑपरेटर Overloading भी अब आपको आ चुकी है, ठीक है। मतलब अपनी क्लासेस बनाइए, आप उसमें ऑपरेटर Overloading का यूज़ करके देखिए ताकि आपकी प्रैक्टिस हो और आप अच्छे तरीके से आप सीखो। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming देखो कितनी आसान बना दे रही है programming को कि आप एक code को अब दोबारा यूज़ आपको करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो आप ये प्रैक्टिस कीजिए गाइस, बिना प्रैक्टिस के कुछ नहीं हो सकता, प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। और अगर मैं इसको देखो यहाँ पर मैं इसको अनकमेंट करता हूँ और मैं फिर इसको रन करता हूँ यहाँ पर, तो हमारे पास ये आ गया, ठीक है। नो सच फाइल डायरेक्टरी, ये कुछ गलत रन हो गया यहाँ पर। मैं अभी दोबारा इसको रन करता हूँ तो हमारे पास देखो zero point two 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 ये आ गया अपना, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ गाइस, अब मैं आपको ना दो मेथड्स और बताऊंगा, एक तो एस टी आर मेथड बताऊंगा और एक रीपर, ठीक है। आर ई पी आर जो मेथड है वो आप कुछ भी बोल सकते हो, रीपर बोल लो उसको शॉर्ट फॉर्म में, अब वो आपकी मर्जी है, ठीक है। अब देखो मान लो मैं क्या करता हूँ, मान लो मैंने यहाँ पर प्रिंट के अंदर पीयूष रख दिया और जैसे ही मैं इसको रन करता हूँ तो हमारे पास देखो ये कह देता है कि भाई ये ऑब्जेक्ट है यहाँ पर। लेकिन मैं चाहता हूँ कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट स्टूडेंट क्लास का प्रिंट के अंदर रखा जाए तो यार कुछ ऐसे नहीं आना चाहिए कि भाई ये यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट है वगैरह वगैरह, कुछ यार अच्छे तरीके से आना चाहिए ना कि भाई ये एक ऑब्जेक्ट है और ये इसका नाम पीयूष है और इसका रोल नंबर ये है और ये इस क्लास का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो वो कैसे करेंगे, उसके लिए भी गाइस एक डंडर मेथड है कि जैसे कि ये ऑपरेटर Overloading नहीं है, ये ध्यान रखना, ये डंडर मेथड है। और यहाँ पर मैं लिखूंगा आर ई पी आर, ठीक है, आर ई पी आर, और इसके बाद अंडरस्कोर अंडरस्कोर लगाइए और यहाँ पर आप लिख सकते हो गाइस, यहाँ पर आप सेल्फ दोगे गाइस, यहाँ पर आप क्या दोगे, सेल्फ दोगे और यहाँ पर आप कॉलन लगा के एंटर करोगे। तो यहाँ पर अगर आपको कुछ भी यहाँ पर जैसे कि रिटर्न करना, आपको रिटर्न करके आप मान लो मैं ये स्ट्रिंग जो है ये ऐसी की ऐसी यहाँ पर रिटर्न कर देता हूँ, रिटर्न, ये पूरी जो स्ट्रिंग अपनी यहाँ पर रिटर्न हो जाएगी, ठीक है, कॉपी एंड पर पेस्ट, ठीक है। तो अभी क्या करें-, करेंगे, जैसे मैं इसको अब रन करता हूँ तो हमारे पास देखो प्रिंट में क्या आया, पीयूष नेम पीयूष है, रोल नंबर 12 और कॉइन जो है 15 है। ध्यान रखो गाइस यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे मैं प्रिंट में अब ईशांत भी लिखता हूँ ना तो हमारे पास वही आएगा जो हम लाना चाह रहे हैं, मतलब कि प्रिंट डिटेल जो हमारा फंक्शन है वो सिर्फ प्रिंट से काम चल रहा है। वो कैसे, इस डंडर मेथड से, इस डंडर मेथड से अगर मान लो मैं चाहता हूँ कि भाई इस तरीके से ना आए, मैं चाहता हूँ एक अच्छे तरीके से आए, एक अच्छे तरीके से आए, तो मैं क्या करता हूँ अब यहाँ पर, अब यहाँ पर लिखता हूँ मैं कि S T U D E N T कि ये स्टूडेंट क्लास के ऑब्जेक्ट हैं, ये स्टूडेंट क्लास के ऑब्जेक्ट हैं और ये इनका नाम क्या है, कॉमा, और इसका जो रोल नंबर है वो क्या है, ठीक है। यहाँ पर मैं लिखता हूँ self dot name, self dot name, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ सेल्फ डॉट रोल नंबर, ठीक है। अब जो हमारे पास रिजल्ट आएगा वो कुछ ऐसा आएगा कि ये भाई ये स्टूडेंट क्लास के ऑब्जेक्ट हैं और जिसका भी ये है ईशांत और 45 ये इसका डाटा है। जो चाहो आप यहाँ पर वो रिटर्न कर सकते हो, प्रिंट अपना काम करेगा, ठीक है। मैंने यहाँ पर स्ट्रिंग रिटर्न कर दी है और प्रिंट क्या कर रहा है, उस स्ट्रिंग को रिटर्न कर रहा है। और गाइस एक और मेथड है सेम to सेम जिसका नाम है एस टी आर, जिसका नाम है एस टी आर। मैं जस्ट इसको क्या करता हूँ यहाँ पर बस उस मेथड को यूज करने के लिए आपको आर पी आर की जगह यहाँ पर लिखना पड़ेगा एस टी आर। यहाँ पर लिखने के मैं इसको टैब दे देता हूँ इंडेंटेशन के लिए। गाइस एस टी आर का मतलब है जो हम प्रिंट कर रहे थे ना, जो ये हमारा प्रिंट था और जो हम इसके अंदर ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट लिख रहे थे कोई भी, तो ये क्या कर रहा था, ये आर पी आर इसको फंक्शन को चला रहा था ऑटोमेटिकली, ठीक है। लेकिन अगर एस टी आर वाला फंक्शन, डंडर फंक्शन अगर मौजूद है तो ये आर ई पी आर को नहीं चलाएगा, तो ये प्रायोरिटी देगा एस टी आर को। देखो कैसे, अभी मैं बताता हूँ तो आपको। जैसे मैं यहाँ पर एस टी आर में तो मैं दे देता हूँ ये, ये वाली स्ट्रिंग, और, और जो आर ई पी आर है वो इस तरीके से प्रिंट कराता है, ठीक है। जैसे मैं इसको रन करता हूँ तो हमारे पास ये कैसे आया, ये एस टी आर वाला फंक्शन चला हमारा। ऐसा क्यों? क्योंकि प्रायोरिटी इसी को मिलती है। अगर आपको आर ई पी आर वाला फंक्शन चलाना है तो आप क्या करो, यहाँ पर स्पेशल, यहाँ पर लिख दो आर ई पी आर, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये आर ई पी आर वाला फंक्शन चलाएगा और हमको ये मिलेगा जो हम चाह रहे थे, ठीक है। लेकिन अगर आप डायरेक्ट लिखोगे तो हमको वही मिलेगा एस टी आर वाला ऑटोमेटिकली। अगर मैं यहाँ पर इसको कमेंट आउट कर दे रहा हूँ, अगर मैं इसको यहाँ पर कमेंट आउट कर दे रहा हूँ और मैं इसके ब्रैकेट्स हटा दूँ, वैसे इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी पर फिर भी मैंने हटा दिए, और अगर मैं इसको अब रन करूँ तो अब आर ई पी आर वाला चलेगा। तो मतलब समझ रहे हो, अगर एस टी आर वाला मौजूद है ना तो आर ई पी आर वाला नहीं चलेगा। अगर आपको चलाना है तो स्पेशल आप ब्रैकेट लगाकर चला सकते हो। तो ये है गाइस डंडर मेथड और ऑपरेटर Overloading, ठीक है। तो गाइस आज का जो हमारा टॉपिक था वो इतना ही था। बाकी आप इनकी प्रैक्टिस कीजिए और कुछ ऐसी कैलकुलेटर नाम की क्लास बनाइए जिसके अंदर भैया ऐड कर सकते हो, डिवीजन कर सकते हो, जो आपके मन में आए ना वो क्लास बनाइए और प्रैक्टिस कीजिए इन डंडर्स मेथड की और ऑपरेटर Overloading की, ठीक है। और python में ऐसा नहीं है कि ऑपरेटर Overloading नहीं हो सकते। देखो मैंने आपके आगे करके दिखाया ना, किसी भी ऑपरेटर को, किसी भी टाइप के ऑपरेटर को आप ओवरलोड कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस, अ, मिलते हैं आपको फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आज की इस वीडियो में इतना ही। गाइस अगर आपने प्लेलिस्ट अभी तक एक्सेस नहीं की है तो हमारी प्लेलिस्ट को आप एक्सेस कर लीजिए, ये हमारी प्लेलिस्ट है। और गाइस इसका जो लिंक है ना वो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, वो आप यहाँ वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस मिलते हैं आपको फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए guys bye, see you in next video.